हेलो फ्रेंज, वेलकॉम बैक टो आवर चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए प्लेन कपड़े पर प्रिंटेट कपड़े की मदद से एक बहुती सुंदर सा नेक डिजाइन बना कर दिखाने वाले हैं दोस्तो प्रिंटेट कपड़ा आपको जितना अच्छे से अच्छा मिल जाए उसे ले ले ताकि आपका नेक डिजाइन जो है बहुती खुबसूरत नजर आए तो हमने यहाँ पर अपना जो प्रिंटेट कपड़ा लिया है और इसकी लंबाई हमने 15 इंच रखी है चोड़ाई 12 इंच रखी है दोस्तो इस पर हमने उल्टी तरफ पेपर फ्यूजिंग भी चिपका ली है अब हम इसमें कुछ सेफ देंगे अपने अकोडिंग तो दोस्तो सेफ देने के लिए हमें अपने कपड़े को कुछ इस परकार से फोल्ड कर लेना होगा और इसी के साथ हम आपको अपना एक छोटा सा मैसिज देना चाहते हैं दोस्तो मैसिज यह है हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है www.rooffashionpoint.com जहां पर आपको बहुत ही अच्छे-च्छे blouse के designs, कुर्ती के designs और आप अपनी फैबरिट एक्टर्स के outfits के बारे में भी जान सकते हैं मतलब कि उन्होंने कौन सी ड्रेस, कौन से function पर पहनी हुई है अगर आप इन सब चीजों में इंटरस्ट रखते हैं तो हमारी वेबसाइट पर विजिट जरूर करें तो दोस्तो सेफ देने के लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले तो उपर से इसमें 14 इंच की लंबाई पर निशान लगाना होगा आप अगर चाहें तो इसकी लंबाई कम्याजादा अपने इसाब से रख सकते हैं ये हमने निशान लगा दिया है और उपर की तरफ देखिए हमारा यहाँ पर 12 इंच कयारा यानि 12 इंच का अदा 6 इंच अब नीचे की तरफ आपको क्या करना है एक निशान लगाना है 4 इंच फोर का डबल जब खुलेगा तो 8 इंच होगा अब हम अपने इन निशानों को इस प्रकार से सीधा कर लेते हैं देखिए यहाँ से यहाँ तक मिलाँगे क्रास करते होगे और सेम निशान पर हम कटिंग कर लेंगे तो दोस्तों यह हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है और अब इसके बाद दोस्तों हम अपने गले की ब्रॉडनेस का और लंबाई का निशान लगाएंगे दोस्तों हमारे गले की जो ब्रॉडनेस है वो है 7 इंच तो 7 इंच का हाफ करके हम 3 एंड हाफ पर मार्क लगाएंगे और गले की जो हमारे लंबाई है वो है 5 इंच अब हम इन निशानों के आपस में मिला कर सीधा करेंगे और इसके बाद दोस्तों अंदर की तरफ हम अपनी एक राउंड शेफ देंगे देखिए इस परकार से यह हमने अपनी एक सेफ दे दी है और इसके बाद इस निशान से नीचे की तरफ हम अपना एक दो इच पर मार्क लगाएंगे और यहां से हम बारिक सा मार्जन लेते हुए उपर तक इस तरीके से मार्क लगा देंगे अब ऐसा ही सेम निशान हमें अपने इस कपड़े को खोलने के बाद में इस तरफ भी चाहिए तो देखे दोस्तो निशान हमारा हलका हलका आ गया है अब हम इसको थोड़ा डार्क कर लेते हैं तो ये हमारे गले की मार्किंग हो गई है अब हम अपने नेक को कुर्टी पर बनाएंगे चलिए मशीन पर तो दोस्तो नेक डिजाइन बनाने के लिए आपको क्या करना होगा अपनी लेनी होगी कुर्टी और कुर्टी को कुछ इस प्रकार से खोल लेना होगा खोलने के बाद में आपको क्या करना है उल्टा भाग कुर्ती का उपर की तरफ रखना है और रखने के बाद में दोस्तों आप अपने नेक को इस तरीके से उपर की तरफ उल्टा भाग रखेंगे और नीचे की तरफ सीधा नेक का और कट से कट मिलाकर इस तरीके से रखना होगा और रखने के बाद जो आपने मार्किंग की है सेम मार्किंग पर फ्लाई लगानी होगी आप इसके बाद दोस्तों हम इसके अंदर का मार्जन थोड़ा मार्दन छोड़ते हुए कटिंग कर देंगे और अब हम अपने नेक को सीधी तरफ फोल्ड कर देंगे जिसकी वेशे हमारा नेक सीधी तरफ इस तरीके से नज़र आएगा और फिनिसिंग के साथ दोस्तों इसमें प्रेस लगा लेंगे तो देखे दोस्तों प्रेस लगाने के बाद में हमारे नेक का जो लुक है बहुत ही खुपसूरत आ गया है और अब इसे और भी जादा खुपसूरत करने के लिए हम यहाँ पर अपनी कुछ इस परकार की लेस को यूज़ करेंगे दोस्तों यह लेस आपको मार्किट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी इस लेस को कैसे लगाएंगे दोस्तों यह आप देख रहे हैं आपका नेक जो यहाँ पर कच्चा है इसको यहाँ पर कवर करते हुए आपको अपनी लेस को इस तरीके से लगाना है तो हम यहाँ पर तो देखी दोस्तो यहां पर हम ने अपने पूरे नेक पर कुछ इस तरीके से लैस को लगा लिया है और लगाने के बाद में हमारे नेक का जो लुक है दोस्तो बहुत ही खुबसूरत आ गया है और अब इसे और भी जादा खुबसूरत करने के लिए दोस्तो आप यह जो ब्रोकेट बीच में बने दोए देख रहे हैं इनके बीच में हम यहां पर अपने कुछ इस तरीके के वाइट कलर के मोटी लगा देंगे जिसकी वेज़े से हमारे नेक का लुक बहुत ही खुबसूरत हो जाएगा तो देखी दोस्तो मोटी लगाने के बाद में हमारे पूरे नेक का जो लुक है बहुत ही खुबसूरत हो गया है आपको हमारा आज का ये नेक डिजाइन कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथी दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और घंटी के आइकन को क्लिक जरूर कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे दोस्तों अगर किसी कारण नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है तो आप हमें हमारी वेबसाइट पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका नाम है www.rooffashionpoint.com